अभी तक के मैंने जितनी भी टेक्नोलॉजी थी सोलर एनर्जी के पीछे, चाहे वो एक्टिव हो, पैसिव हो, direct conversion of electricity of solar energy into electricity वो हो, वो सब मैंने आपको समझाया कि उसमें टेक्नोलॉजी क्या है, साइंस क्या है, जिसकी बुनियाद पर सोलर सेल बनते हैं या कोई भी और किस्म की डिवाइस है वो बनती है, तो वो वो चीज़ें हमने समझ ली। लेकिन अब वो आखिर में तो फ़ैसला वही बिज़नेस फ़ैसला होगा ना कि इन्वेस्टमेंट कितनी है, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट कितनी है, वेरिएबल इन्वेस्टमेंट कितनी है, उसके हिसाब से कॉस्ट कितनी है। अब वो कॉस्ट निकालेंगे तो फिर उसको कंपेयर करना पड़ेगा बाकी सारी उससे कि जितनी भी चीज़ें। जैसे मैं आपको एक बताया था, एक फैक्टर था आर, एक एक मॉड्यूल के अंदर जो आप जब हम levelise cost of electricity calculate कर रहे थे, उस आर का मकसद ये होता है, जो डिस्काउंट रेट जिसे कहते हैं, वो ये है कि अगर इन्वेस्टमेंट कहे कि इन्वेस्टर कहे कि जी मेरे पास सौ डॉलर हैं, अब मैं बस सौ डॉलर में आप मैं इसमें सोलर एनर्जी में इन्वेस्ट करूं या फिर मैं जूते बेचूं, दोनों में से कोई भी हो सकता है ना। तो वो वो जूते क्यों ना बेचे बल्कि इसको दे, तो वो उसको डिस्काउंट, वो डिस्काउंट उसको आर कहते हैं, वो जो डिस्काउंट उसके हिसाब से मिलता है कि यहाँ इतनी अट्रैक्शन है, इतनी पॉसिबिलिटी है, इतना पोटेंशियल है कि उसको वो, उसकी रिकवरी हो जाएगी और प्रॉफिट भी हो जाएगा। तो वो चीज़ें कंसीडर करने के बाद वो फिर लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का भी मैंने समझाया था आपको, जिसमें सारी जो फिक्स कॉस्ट आती है, जो ऑपरेशनल कॉस्ट है, वो उस पूरी कॉस्ट को डिवाइड करते हैं सारी उम्र की उसकी प्रोडक्शन। अगर साठ साल सोलर सिस्टम साठ साल तो नहीं चलते, सोलर सिस्टम तो पच्चीस तीस बीस पच्चीस साल चलते हैं, कोल फायर पावर प्लांट है वो सिक्स पचास साठ साल चलते हैं। तो सारी में जितनी प्रोडक्शन है उससे फिर डिवाइड करें तो फिर वो कॉस्ट पर किलोवाट आवर जो आती है उसको लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। तो उसको उससे फिर कंपेयर कर सकते हैं चीज़ों को, घोड़ा बैल गाड़ी गधा जो भी है ना, सब चीज़ें फिर एक बराबर हो जाती हैं उसको कंपेयर, जो हमें अभी देखेंगे कि उसमें क्या है। तो वो जो कॉस्ट है सोलर सेल की वो कैलकुलेट करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या है वो, वो कंपेरेटिवली दूसरी चीज़ों के लिए। तो अब मैं सारी चीज़ों का तो नहीं बताऊंगा, जो ऊपर वाली हैं वो जो कि डिस्पैचेबल कहते हैं कि जब आपको ज़रूरत है आपको मिल, मिल जाएगी, ठीक है। जैसे कोयल कोल फायर पावर प्लांट है वो तो हमेशा चलता रहता है, वो रुकता नहीं है, जब ज़रूरत पड़ी वो आप उसमें से ले लीजिए जितना आपने एनर्जी चाहिए होती है।
बाकी चीज़ें जो हैं विंड या ये सोलर सेल, अब रात को तो नहीं है वो, तो डिस्पैचेबल नहीं है रात को, फिर उसके लिए वो नॉन डिस्पैचेबल, वो फिर नीचे जो है ना वो उसके अंदर सारी वो चीज़ें आ जाती हैं। तो डिस्पैचेबल में फिर फ़ायदा तो है यकीनन, जब भी चाहिए निकाल लें बिजली, आ, लेकिन फिर उसका फिर आप कॉस्ट कंपेयर करें। अब मैंने आपको कंबाइंड साइकिल के बारे में भी बताया था कि जिसे इलेक्ट्रिसिटी और हीट दोनों निकाल सकते हैं और दोनों का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे प्राइस थोड़ी सी कम हो जाती है। जैसे कंबस्शन टरबाइन है, एडवांस न्यूक्लियर है, जियोथर्मल है, बायोमास है, उन सब की कॉस्ट राइट हैंड वाले इस पर ये पूरी सब चीज़ें हैं इसके अंदर। Capacity factor, levelise capital cost, fixed income, fixed cost जो है, जो O N M operation and maintenance cost है, वो सब सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। तो ये सारा बिल्कुल कंप्लीट कॉस्ट इसमें कैलकुलेट की हुई है। तो राइट हैंड साइड के फैक्टर को देखें आप, तो इसमें सबसे बड़ा जो नज़र आएगा नॉन डिस्पैचेबल में देखें, वो विंड जो है वो ऑफ शोर जो है, जो समंदर के अंदर लगाते हैं ना विंड मिल, आजकल सबसे ज़्यादा रुझान उसी का हो गया, क्योंकि काफ़ी वहाँ विंड ज़्यादा होती है और आबादी से थोड़ी सी दूर होती है, तो कुछ लोगों को परेशानी होती है कुछ आ, के ज़्यादा आवाज़ ना हो या साइट जो है वो इतनी ख़राब ना हो, तो समंदर में लगा देते हैं। लेकिन समंदर में अगर ख़राब हो जाए तो फिर समंदर में जाना एक दो किलोमीटर अंदर, वहाँ से फिर ऊपर जाना टरबाइन के ऊपर, फिर उसको ठीक करना, तो उसकी कॉस्ट, लगाने की कॉस्ट तो एक अलग है कि आप वो पूरा का पूरा विंड टरबाइन जो दो किलोमीटर समंदर के अंदर ले जाएँ फिर वहाँ लगाएँ, तो वो एक कॉस्ट अलग है, मेंटेनेंस कॉस्ट अलग है, वो सब कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है। इस वजह से उसकी जो पर यूनिट कॉस्ट जो आती है ना वो काफ़ी बढ़ जाती है। तो वो वो बहरहाल वो है एक ऑप्शन जो आपके काफ़ी लोग उसको डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि उसमें बहुत बड़े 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 टरबाइन लगा सकते हैं उसके अंदर। लेकिन आप सोलर फोटोवोल्टिक्स को देखें, उसकी कॉस्ट देखें और बाकी हाइड्रोकार्बन, जियोथर्मल वगैरह सबसे मिला लें। जियोथर्मल जो इतनी सबसे सस्ती एक ज़माने में होती थी, हाँ, और ये हाइड्रोथर्मल भी जो सबसे सस्ती एक ज़माने में होती थी, तो ये फोटोवोल्टिक की कॉस्ट जो है उसके तकरीबन बराबर आ गई है, जिसको ग्रिड पैरिटी कहते हैं कि कोई भी लगा दें, सोलर लगा दें, कोल वाली लगा दें, कोई भी, सबका एक ही कॉस्ट आती है, उसको एवरेज करके आप उसको बिल कर सकते हैं। ठीक है, ये तो एक बहुत, ये अभी कुछ अरसे में हुआ है, गुज़िश्ता दस साल की बात है कि सब मटीरियल कॉस्ट वगैरह सब इतनी डाउन हो गई है कि अपना सिलिकॉन और उसकी जो सोलर सेल की कॉस्ट है वो कम हो गई है। वो पेरिफेरल जो उसका मॉड्यूल में वो सारी चीज़ें जो लगाई हुई हैं उनकी कॉस्ट जो है सिलिकॉन सोलर सेल की कॉस्ट से ज़्यादा हो गई है। तो ये एक एक मिरेकल है। अब से बीस साल पहले लोग कहते थे कि अगर दस डॉलर पर किलो वाट आवर भी हो जाए तो हम ख़रीद लेंगे आपसे। अब वो आजकल ये आप देखें कितना टाइम उसका वो कॉस्ट हो गई है। तो वो वहाँ तक के पहुँच गई ये बात। अब वो इसकी वजह से काफ़ी पॉपुलैरिटी हो, हो रही है। जगह की ज़रूरत होती है यकीनन, हर जगह नहीं लग सकता। बीच शहर में अगर छत पे जगह नहीं हो तो नहीं हो सकती। छत पे जगह होगी तो एक बड़ी बिल्डिंग है कोई पचास मंजिला, तो छत पे कितनी जगह होगी, पचास मंजिला को तो नहीं कर सकती, उसको फिर बाहर बनाना पड़ता है, प्लांट लगाना पड़ता है, फिर वहाँ से ट्रांसमिट करना पड़ता है, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है, वो सब चीज़ें हैं। उसके बावजूद भी लोग लगा रहे हैं। अब, अब आप बहुत सारी एग्जाम्पल देखेंगे इसके अंदर। तो ये अब देखें कितना ग्रोथ कितनी हुई है इन चीज़ के, और रिलेटिव ग्रोथ देखें, सारी चीज़ों को, बायोमास को देखें, लार्ज हाइड्रो को देखें, सारी चीज़ों को देखें, लेकिन ये सोलर की जितनी ग्रोथ हुई है, हालांकि टोटल नंबर इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन पॉइंट वन से 2001 से 16 तक के 2030 में जो आप देखें कितना ज़्यादा जो रिलेटिव रेशियो जो इसका निकला था ग्रोथ का, वो एक बहुत बड़ी बात है कि इतना इतने छोटे अरसे में इतना बड़ा हो जाए। अब उसकी ऑब्वियसली कि ये बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग हैं जो सब इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट वगैरह देख के इन्वेस्ट करते हैं ना, सारी वो चीज़ें जो levelized cost of electricity estimate करके इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, तो they know कि this this technology has a potential to revolutionise if it had not already. जितना भी हमारा जो इमेज है एनर्जी की, जो नीड है, जो डिज़ायर है, इन्वायरमेंटल को सामने रखते हुए, वो इस टेक्नोलॉजी और विंड टेक्नोलॉजी और एक दो और जो चीज़ें हैं जो हम देखेंगे आगे जाके, उनको मिला के ही बन सकती हैं, उसके अलावा और कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये बहुत ही good thing that is happening here. अब चाइना जितना प्रोड्यूस करता है सोलर एनर्जी और सोलर सेल्स, वो दूसरे तो बिल्कुल उसकी खाक में भी नहीं रह सकते। कंपैरिजन सारे, जैसे मैंने बताया था, पूरे यूरोप में जितनी प्रोड्यूस होती है सोलर एनर्जी, वो चाइना अकेला खुद पूरा कर देता है। ये चाइनीज़ एक सोलर प्लांट का ये देखें, जाइंट पैंडा सोलर प्लांट, तो काफ़ी उसमें इनोवेशन किस्म की चीज़ें भी आ रही हैं। ये एक मैंने पढ़ा था अभी 2022 का इशू है, इसके अंदर देखें आप, solar now cheaper than grid electricity in every Chinese city, in every Chinese city, कहीं भी जाएं सोलर एनर्जी से सस्ती आपको कहीं नहीं मिलेगी और एनर्जी। तो जब वो इतना वहाँ पे हो रहा है तो हम मतलब बाकी जगहों पे भी काफ़ी लोगों ने फिर अब इसको सीरियसली लेना शुरू कर दिया है और काफ़ी उसकी काफ़ी बढ़ रही है। अब ये देखें, ये लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, वही चीज़ें जो हम अभी समझा रहे थे। एक वो है जिन इलाकों में, जैसे मैंने बलूचिस्तान का बताया था कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा सूरज पड़ता है, वो उनको कंपेयर करें बहावलपुर वाले इलाके में, तो बहावलपुर वाला इलाका भी इस काबिल ज़रूर है कि उसको उसमें से इतनी एनर्जी निकल सके कि वो बिल्कुल फीजिबल हो जाए, लेकिन और बहुत सारी उसकी जो गर्द वगैरह की जो किस्से में बताए थे उसको ज़रा रिजॉल्व करना मुश्किल है। तो दैट्स एन इम्पॉसिबल थिंग, वो बीस बीस फीसद पे ही चलता रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं चलेगा। तो दोनों बिल्कुल फीजेबल हो गए हैं। अब वो देखें लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो है कितना कम हो गई, एक डॉलर जो है वो चाइनीज़ युआन 6.8 के, ये 2022 की फिगर है। तो इसको अगर आप कंपेयर करें ज़रा, तो इतनी यानी आसान तरीके से इस इस टेक्नोलॉजी को एक्सप्लॉइट किया जा सकता है और आ, आ, हर कॉमन शख्स के लिए, हर कॉमन, हर चीज़, हर जगह के लिए, छोटी से बड़ी जितनी भी हो, छोटे छोटे झोंपड़ियों से लेके बड़े बड़े घर की बात जितना मैंने की, इंडस्ट्री के लिए वो सोलर सेल वो वो पावर प्रोवाइड कर सकता है।